Hello everyone, welcome to my channel. So कैसे हैं आप सब लोग? सो, दे आज की ट्रेडिंग कैसी रही आप लोगों की? अच्छी ही रही होगी वैसे तो। चलिए और कल के लिए बात करते हैं हम लोग। सो, ये हमारा कल का टारगेट है हमारा आज कल के लिए। एंड सो चलते हैं हम लोग अपने टारगेट की तरफ। फर्स्ट हम लोग अपना banknifty से स्टार्ट करते हैं। तो banknifty का हम लोग ये चार्ट ओपन कर लेते हैं। ओके, सो ये हमारा आज का banknifty का चार्ट ओपन हो गया। सो, इसमें आज की जो लास्ट हमारी क्लोजिंग हुई वो thirty four thousand six hundred eighty four के ऊपर हुई है। एंड कल के लिए जो हमारा इसमें टारगेट होगा वो हमारा होगा thirty four thousand nine hundred के अबव आपको बाय करना है। एंड थर्टी फाइव थाउजेंड हमारा फर्स्ट टारगेट होगा, सेकंड टारगेट हमारा thirty five thousand two hundred होगा। एंड हमें स्टॉप लॉस लेके जाना है thirty four thousand seven hundred का इसमें स्टॉप लॉस लेना है। और कल अगर हमें सेल साइड में मौका मिलता है देन सेल साइड में हमें थर्टी फोर फोर हंड्रेड के बाद बिलो मतलब सेल करना है नीचे की तरफ। उसके बाद हमारा फर्स्ट टारगेट होगा हमारा thirty four three fifty and second target thirty four thousand one hundred. Stop loss हमें इसमें लेके चलना है थर्टी फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का। सो ये हमारा कल के लिए banknifty का टारगेट होगा। ध्यान से ट्रेड करिएगा। और चलते हैं अब अपने नेक्स्ट हम लोग ट्रेड, अ, niftyfifty की तरफ। सो niftyfifty का चार्ट ओपन कर लेते हैं। ओके, सो ये हमारा niftyfifty का चार्ट ओपन हो गया, जिसमें हमारी क्लोजिंग हुई है लास्ट, वो ये हमारी fifteen thousand three hundred one पे। एंड जो कल का हमारा जो टारगेट होगा बाय साइड में, बाय साइड में हमारा जो फर्स्ट टारगेट होगा वो अब अगर हमें बाय करना है फिफ्टीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड के अबव हमें बाय करना है। एंड फर्स्ट टारगेट हमारा होगा fifteen thousand three hundred sixty and fifteen thousand four hundred हमारा सेकेंड टारगेट होगा। एंड इसमें स्टॉप लॉस हमें fifteen thousand two hundred sixty का हमें लेके चलना है। एंड अगर हमें इसमें सेल साइड में मौका मिलता है तो सेल हमें तभी करना है जब फिफ्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड के बिलो हमें सेल करना है। फिफ्टीन थाउजेंड हंड्रेड हमारा फर्स्ट टारगेट होगा, फिफ्टीन थाउजेंड हमारा सेकंड टारगेट होगा। एंड स्टॉप लॉस इसमें हमारा फिफ्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी का होगा। ओके, देन अब हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट जो दो तीन स्टॉक्स मैंने आपके लिए हर रोज़ मैं सेलेक्ट करके रखती हूँ। सो आज आप लोगों के लिए चार स्टॉक्स हैं, तो चलते हैं हम लोग अपने स्टॉक्स की तरफ। ओके, सो ये मेरे आपके लिए चार स्टॉक्स हैं, IndusInd bank, Bharti, UPL and Stretcher finance. Okay, so first हम लोग अपना ये सरट्रास फाइन फाइन का हम लोग पहले इसमें इसको हम लोग ओपन कर लेते हैं चार्ट इसका। इसमें हमारा जो फर्स्ट, ओके, ये हमारा अपना चार्ट ओपन हो गया इसका। ओके, सो इसमें हमारा जो फर्स्ट आज का, सॉरी आज का हमारा इसमें जो क्लोजिंग हुई है वो हुई है हमारी 1432 पे हुई है। एंड कल के लिए इसमें हमारा जो टारगेट होगा वो होगा हमारा, इसमें हमें बाय के साइड, हमें बाय और सॉरी मतलब कि बाइंग और सेलिंग दोनों साइड आपको इसमें मौका मिलेगा। पहला हमारा मौका मिलेगा जब हम लोग 1450 के अबव हमें बाय करना है, जब हमें मौका मिलेगा। देन हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 1456 एंड सेकंड होगा हमारा टारगेट बाय साइड में 1459 एंड इसमें स्टॉप लॉस हमें लेके चलना है 1445, जिसमें अब हम अगर हमें सेल साइड में मौका मिलता है देन हम लोग 1428 पे सेल करेंगे, बिलो द बिलो हम लोग सेल करेंगे। उसके बाद हमारा जो फर्स्ट टारगेट होगा 1423 हमारा फर्स्ट टारगेट होगा एंड सेकंड टारगेट 1420 हमारा सेकंड टारगेट होगा। स्टॉप लॉस इसमें हमें 1433 का लेके चलना है सेल साइड में। सो ये हम, ये हमारा पहला स्टॉक था। चलते हैं अपने सेकंड स्टॉक की तरफ। ओके, सेकंड स्टॉक हमारा यूपीएल का है। हम यूपीएल का चार्ट ओपन कर लेते हैं। ओके, ये हमारा यूपीएल का चार्ट ओपन हो गया। सो, आज हमारी जो लास्ट क्लोजिंग थी वो 812 की थी, 812 हमारी क्लोजिंग हुई है। और इसमें यूपीएल में हमारा जो कल का हमें कल बाय करना है और बाय साइड में हमारा जो टारगेट होगा वो होगा हमारा 816, 16 पे हमें बाय करना है एंड 819 हमारा फर्स्ट टारगेट होगा and 822 second target. Stop loss हमारा 813 का होगा। सो, ये यूपीएल का हमारा कल का टारगेट है एंड इसमें स्टॉप लॉस हमें 1813 लगाना है। सो, चलते हैं हम अपने थर्ड स्टॉक की तरफ। ओके, ये हमारा थर्ड स्टॉक भारती एयरटेल है। इसको, इसका चार्ट ओपन कर लेते हैं हम लोग। सो, ये हमारा भारती एयरटेल का चार्ट ओपन हो गया एंड इसमें आज की जो हमारी क्लोजिंग हुई है वो हुई है हमारी 525 पे। एंड कल हमें सेल साइड में इसमें मौका मिलेगा तो हमें सेल करना है फाइव, फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फोर पे हमें सेल करना है बिलो दिस. एंड हमारा फर्स्ट हमारा जो टारगेट होगा 520 एंड सेकंड टारगेट होगा हमारा 518। सो इसमें हमारा स्टॉप लॉस लेके चलना है 527 स्टॉप लॉस लेना है हमें भारती एयरटेल में कल सेल साइड में। सो, ये मेरा भारती एयरटेल का आपके लिए स्टॉक है। सो, चलते हैं हम अपने नेक्स्ट स्टॉक की तरफ।
नेक्स्ट हमारा लास्ट स्टॉक है IndusInd bank. So IndusInd bank का चार्ट ओपन कर लेते हैं। ओके, ये हमारे इंडसइंड बैंक का चार्ट ओपन हो गया। ये हमारा लास्ट आज की क्लोजिंग हुई है 998 पे। एंड कल का जो हमारा टारगेट होगा वो हमारा बाय साइड में होगा। सो वो होगा हमारा 1005 पे हमें बाय करना है एंड फर्स्ट टारगेट 1010 होगा एंड सेकंड टारगेट 1013 होगा। एंड इसमें हमें स्टॉप लॉस 1001 लेके चलना है बाय साइड में, और कल हमें बाय का ही इसमें मौका मिलेगा, ज़्यादातर चांसेस हैं। सो देख लीजिए ये हमारा इंडसइंड बैंक का चार्ट है और इसमें कल का हमारा ये टारगेट है। सो मिलते आ, बाकी आप लोगों को मेरे वीडियोस कैसे लग रहे हैं कमेंट करिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को एंड लाइक कीजिए, शेयर भी कीजिए ताकि थोड़ा सा प्रमोट हो सके और भी लोगों को हेल्प मिल सके, मतलब टारगेट से रिलेटेड जिन्हें जो लोग स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग, Intraday trading करते हैं, इसको हमारी वीडियोस को शेयर कीजिए। सो मिलते हैं हम लोग कल। Thank you so much, bye bye.